नमस्कार, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से SAHITya JYOTI. तो आज वीडियो को शुरू करने से पहले मैं आप सबको तहे दिल से धन्यवाद देना चाहती हूँ, क्योंकि आप लोगों के बहुत ही सुंदर सुंदर कमेंट आते हैं, जिसे पढ़कर मुझे किस तरह के वीडियो बनाने चाहिए, किस तरीके से बच्चे और अधिक लाभान्वित हो सकते हैं, उसकी मुझे प्रेरणा मिलती है। तो आप सभी के कमेंट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और चलिए इसी तरीके से हम चीज़ों को सीखते रहें, पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। तो आज की जो ये वीडियो है इसमें हम लोग महाश्वेता देवी जी द्वारा लिखित क्यों क्यों लड़की नामक कहानी के प्रश्न उत्तर को देखें। तो ये जो कहानी है क्यों क्यों लड़की, इसमें एक लड़की जिसका नाम मोइना है उसके बारे में बताया गया है कि वह कितने जिज्ञासु प्रवृत्ति की है। वो एक आदिवासी जाति की है, परंतु फिर भी उसमें हर चीज़ को जानने की सजग है, ललक है। वह हर चीज़ को जानना चाहती है और इसीलिए वहाँ के एक व्यक्ति ने उसका नाम क्यों क्यों लड़की रख दिया है, क्योंकि वो हर बात पे प्रश्न करती है क्यों क्यों। तो आइए अब हम इस पाठ के प्रश्न उत्तर को देखते हैं। सबसे पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न, जिसके भीतर देखिए पहला प्रश्न है कि मोइना किसका पीछा कर रही थी। तो जैसा कि मैंने बताया कि इस कहानी की जो मुख्य पात्र है वो मोइना है, वह लड़की। तो इसके अंदर चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है बकरी का, दूसरा लोमड़ी का, तीसरा सांप का और चौथा बिल्ली का। तो यदि आपने कहानी पढ़ी हो तो आपको अच्छे से पता होगा कि मोइना जो है वो उस वक्त सांप का पीछा कर रही थी। देखने में बहुत ही, सुनने में आश्चर्यचकित लग रहा होगा आपको कि एक छोटी सी बच्ची सांप का पीछा कर रही थी, लेकिन कहानी में यही है कि मोइना जो है वो एक सांप का पीछा कर रही थी। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखिए, मोइना कैसी लड़की है? यहाँ पर चार विकल्प है। पहला है शांत, दूसरा डरपोक, तीसरा जिद्दी और चौथा चंचल। तो आप समझ सकते हैं कि मोइना जिसका नाम क्यों क्यों लड़की है वो निश्चित तौर पर एक जिद्दी स्वभाव की लड़की हो सकती है, क्योंकि उसके अंदर सभी कुछ जानने की जिज्ञासा है, सजग है, ललक है। तो इसीलिए इसका जो सही उत्तर है वह है क। मोइना कैसी लड़की थी? मोइना एक जिद्दी लड़की थी।
के बाद का प्रश्न, मोइना के पिता काम की तलाश में किस शहर में गए हुए थे? यहाँ शहर का नाम है, देखिए चार विकल्प दिए गए हैं। पहला है पटना, दूसरा जमशेदपुर, तीसरा रांची और चौथा कलकत्ता। ठीक है, क ख ग घ चार विकल्प है। तो मोइना के पिता जो है वो काम की तलाश में जमशेदपुर गए हुए थे। ठीक है, इसका सही उत्तर जो है वो है जमशेदपुर। अब इसके बाद का प्रश्न, मोइना की उम्र कितनी थी? तो देखिए यहाँ पर चार विकल्प है। पहला है क दस साल, दूसरा ख बारह साल, तीसरा जो ग है आठ साल और चौथा है घ पंद्रह साल। तो मोइना की उम्र कितने साल की थी जब ये कहानी लिखी जा रही है और जब उसके बारे में वर्णन किया जा रहा है तो मोइना केवल और मात्र दस साल की एक छोटी सी। लघुत्तरीय प्रश्न देखते हैं, आइए। तो पहला प्रश्न है कि लेखिका ने किसे सांप का पीछा करते देखा? यहाँ पर देखिए लेखिका ने यहाँ पर मोइना होगा, ठीक है, मोइना को सांप का पीछा करते हुए देखा। ठीक है, तो ये यहाँ पर इसका सही उत्तर है। इसके बाद दूसरा प्रश्न, कीरी कौन थी? कीरी मोइना की माँ थी। ठीक, मोइना के भाई का क्या नाम था? मोइना के भाई का नाम गोरा था। ये सब बहुत ही छोटे छोटे लघुत्तरीय प्रश्न हैं, इसलिए इसमें ज़्यादा कुछ लिखने के लिए है नहीं, केवल एक तथ्यात्मक प्रश्न है कि भाई का नाम क्या था, माँ का नाम क्या था, तो हमें वैसे ही बताना है। चौथा प्रश्न, मोइना क्या लेकर समिति वाली झोपड़ी में आकर झोपड़ी में रहने के लिए गई? तो देखिए मोइना एक जोड़ी कपड़े और एक नेवले का बच्चा लेकर समिति वाली झोपड़ी में रहने के लिए गई। के बाद का प्रश्न पांच नंबर, गांव में प्राइमरी स्कूल खुलने पर सबसे पहले किसने दाखिला, दाखिला यानी एडमिशन, किसने सबसे पहले एडमिशन लिया? उत्तर देखिए, गांव में प्राइमरी स्कूल खुलने पर सबसे पहले मोइना ने दाखिला लिया, क्योंकि उसे पढ़ने की बहुत ही इच्छा थी, जानने की इच्छा थी, वे सब कुछ जानना चाहती थी। इसीलिए जैसे ही गांव में स्कूल खुलता है सबसे पहले मोइना जो है उसमें दाखिला यानी कि एडमिशन लेती है। आइए भाषा बोध के प्रश्नों को देखते हैं। सबसे पहले पहला प्रश्न, मोइना क्या क्या काम करती थी? उत्तर देखिए, मोइना बकरी चराती, लकड़ी लाती, पानी लाती, चिड़िया पकड़ने का फंदा लगाती और बाबू की गौशाला धोती थी। ये सारे काम जो है वो मोइना किया करती थी।
मोइना किस जाति की लड़की थी? तो उत्तर देखिए, मोइना जो थी वो एक सबर जाति की आदिवासी, सबर जाति कौन सी जाति है? एक आदिवासी जाति है, तो उस जाति की लड़की थी। इसके बाद का प्रश्न है, मोइना को क्यों क्यों लड़की नाम किसने दिया था और क्यों? तो दो प्रश्न है, पहला प्रश्न है कि किसने दिया था और दूसरा क्यों दिया था। देखिए, मोइना को क्यों क्यों लड़की नाम गांव के पोस्ट मास्टर ने दिया था, क्योंकि वह हर बात में क्यों क्यों कहती थी। कोई भी बात होता था तो पूछती थी क्यों क्यों, इसीलिए पोस्ट मास्टर ने उसका नाम क्यों क्यों लड़की रख दिया था। इसके बाद का प्रश्न, मोइना अन्य लड़कियों से किस प्रकार भिन्न, भिन्न शब्द का अर्थ यहाँ पर क्या है? अलग, किस प्रकार से अलग थी या भिन्न थी? तो देखिए, सबर जाति के अन्य लड़कियों को काम नहीं करना पड़ता था, पर मोइना को काम करना पड़ता था, तो इस कारण जो थी वो मोइना जो थी वो थोड़ी सी अलग थी। ठीक है, इसके बाद का प्रश्न देखिए, मोइना को पढ़ने की प्रेरणा कैसे मिली? पढ़ने की प्रेरणा कैसे मिली? तो देखिए, लेखिका ने बताया कि किताबों में उसके क्यों क्यों के उत्तर मिल जाते हैं। हर बात पर मोइना जो ये प्रश्न करती थी क्यों क्यों, तो लेखिका बताती है कि मोइना को कि तुम ये जो हर बात पर पूछती हो क्यों क्यों, इसका उत्तर तुम्हें कहाँ मिलेगा? किताबों में मिलेगा। ठीक है? इसलिए वे किताबें पढ़ती हैं। लेखिका की इन बातों से मोइना को पढ़ने की प्रेरणा मिली। उसने निश्चय किया कि वह पढ़ना सीखेगी और सारे सवालों के जवाब ढूंढ निकालेगी। उसके जितने सवाल हैं वो सारे सवालों को वो सवालों के उत्तर ढूंढ निकालेगी। ठीक है, आगे देखिए, आदिवासी लोगों के जीवन शैली का यानी उनके जीवन जीने का जो तरीका होता है उसका परिचय। उत्तर देखिए, आदिवासी लोग गरीब और भूमिहीन हैं। उन्हें नदी से पानी लाने के लिए दूर जाना पड़ता है। वे पत्तों की झोपड़ी में रहते हैं, बकरियां पालते हैं। वे हरे पत्ते, चावल, केकड़े, मिर्ची वाला भोजन शाम को बड़े प्रेम से खाते हैं। तो ये उनकी जीवन शैली है। सुबह दिन भर काम करते हैं क्योंकि वे काफ़ी गरीब होते हैं, भूमिहीन होते हैं, तो उन्हें अपने भोजन पानी के लिए स्वयं मेहनत मशक्कत करनी पड़ती है। इतनी मेहनत मशक्कत करने के बाद भी जब शाम होता है तो वे सभी मिलकर प्रेम से भोजन ग्रहण करते हैं। तो ये उनकी जीवन शैली है।
देखिए, निर्देशानुसार उत्तर दीजिए। तो पहला है, पंक्ति है ये कि इतनी जिद्दी है कि एक बात पकड़ ले तो उससे हटती ही नहीं। ये एक पंक्ति है। पंक्ति के लिए पहला प्रश्न है कि यह किसने किससे कहा है? उत्तर, यह लेखिका से मोइना की माँ, मोइना की माँ जो रहती है, क्या नाम रहता है उसका? खीरी। खीरी मोइना के बारे में बताती है कि जब वो इतनी जिद्दी है कि एक बार किसी बात को अगर पकड़ ले तो उससे पीछे नहीं हटती है। अब देखिए दूसरा प्रश्न, सांकेतिक पात्र की दो विशेषताओं का उल्लेख कीजिए। यहाँ पर सांकेतिक यानी किस पात्र के बारे में बतलाया गया है, तो यहाँ पर ये पंक्ति जो है, ये पंक्ति किसके लिए इस्तेमाल किया गया है, किसके बारे में बताया गया है, तो ये पंक्ति जाहिर सी बात है मोइना के लिए कहा गया है। तो हमें मोइना के दो विशेषताओं का उल्लेख करना है। तो पहला क्या है, सांकेतिक पात्र कृतज्ञ है, दूसरों का आभार मानती है और सदा कोई ना कोई काम करती रहती है। यानी मोइना के बारे में कहा गया है कि मोइना जो है वो कृतज्ञ है और सदैव कोई ना कोई काम हर वक्त करती रहती है। ये उसकी दो विशेषताएं हैं। दूसरा प्रश्न देखिए, तो पहले बार ख नंबर दूसरी पंक्ति है कि आलस मत करो सवाल पूछो। यह किस पाठ की पंक्ति है, इसके लेखक का नाम लिखिए। तो देखिए, यह क्यों क्यों लड़की पाठ की पंक्ति है, इसकी लेखिका महाश्वेता देवी है। ये एक सीधा सा प्रश्न था जिसका बहुत ही सीधा टू द पॉइंट आंसर है। अब देखिए दूसरा प्रश्न, इस पंक्ति की व्याख्या कीजिए। तो देखिए इस पंक्ति में मोइना कह रही है कि शिक्षा को आलस्य, शिक्षिका को आलस्य नहीं करना चाहिए, आलस्य को छोड़कर कर्तव्य परायण बनना चाहिए, उसे पढ़े हुए विषय पर प्रश्न पूछना चाहिए। तो यहाँ पर वह स्वयं शिक्षिका को ही बता रही है कि किस तरह का कार्य उसे करना चाहिए। अब देखिए भाषा बोध से संबंधित प्रश्न है। तो देखिए निम्नलिखित शब्दों से प्रत्यय पृथक कीजिए। यहाँ पर हमें क्या करना है, प्रत्यय पृथक करना है। तो यहाँ पर कुछ शब्द दिए गए हैं जैसे चोटियां, हजारों, हिलाती, बाबुओं, बुदबुदाती, मछलियां। इनमें से हमें क्या करना है, प्रत्यय अलग करना है। सबसे पहले हम लिखेंगे मूल शब्द और फिर हम लिखेंगे प्रत्यय। प्रत्यय हमेशा पीछे लगता है, आपको पता है। तो चोटियां में मूल शब्द है चोटी, ठीक है, और इसमें प्रत्यय क्या है, या, ठीक है। हजारों में हजार हमारा मूल शब्द है और प्रत्यय है ओ।
इसी तरीके से हिलाती में हिल हो सकता है या फिर हिलाना, ये मूल शब्द है और इसका जो प्रत्यय है वो क्या है? इसका प्रत्यय है आपका आती, ठीक है, आती जो है उसका प्रत्यय है। बाबुओं में बाबू मूल शब्द, मूल शब्द में जब प्रत्यय लगता है तो शब्द बनता है, ठीक है। तो बाबू और इसका प्रत्यय है ओ, ठीक है। और इसी तरीके से बुदबुदाती में बुदबुदाना, ठीक है, बुद बुदाना और इसका मूल शब्द है ती। मछलियों में मछली, मछलियां शब्द है, मछलियां शब्द में मूल शब्द है मछली और प्रत्यय है या, ठीक है। ये हमारा पहला वाला कंप्लीट हुआ। दूसरा है पर्यायवाची लिखिए, ठीक है। तो पर्यायवाची तो बहुत ही सरल है, आप लोगों ने इनमें से बहुत सारे शब्दों के पर्यायवाची आप निश्चित ही तौर पर पहले से ही जानते होंगे। जैसे चिड़िया का पक्षी, के अलावा आपका पंछी, खग, नभचर, बहुत सारे हैं। जंगल का, जंगल का आप लिख सकते हैं वन, कानन, अरण्य। सूरज का सूर्य, प्रभाकर, दिवाकर, भास्कर, कितने सारे शब्द हैं, आप इन्हें आराम से लिख सकते हैं। प्रभाकर, दिनकर, दिवाकर, भास्कर, बहुत सारा आप लिख सकते हैं। इसी तरीके से सांप का सर्प, इसके अलावा आप और क्या लिख सकते हैं? सर्प के अलावा नाग, विषधर, चक्षुश्रवा, ये भी एक शब्द है। चलिए मैं ये एक और शब्द आपको बताऊंगी, थोड़ा नवीन है ताकि आप कुछ नवीन शब्दों को भी सीख सके। चक्षुश्रवा, ये सांप का पर्यायवाची शब्द है, चक्षुश्रवा। तो ये मैंने आपको एक नवीन बताया है। इसी तरीके से पृथ्वी का तो धारा, धरती, भू। पेड़ का तो आपको पता ही होगा, तरु, वृक्ष, विटप, गांच।
बहुत सारे शब्द हैं, है ना। और आखिर का अब जो है वो है हमारा पर्यायवाची, माफ कीजिएगा, वाक्य बनाओ। निम्नलिखित शब्दों का प्रयोग वाक्य में कीजिए। देखिए वाक्य प्रयोग के लिए मैं हमेशा हर वीडियो में ही ये बात बार बार कहती हूँ कि आप वाक्य प्रयोग वाक्य प्रयोग जो है स्वयं करने का प्रयास करें, इससे आपको सीखने में सहायता मिलेगी। आप एक का, काम और कर सकते हैं, आप स्वयं भी वाक्य प्रयोग कर सकते हैं और कमेंट में बता सकते हैं कि हम लोगों ने ये वाक्य प्रयोग किया है तो क्या ये वाक्य प्रयोग सही है। तो इससे आपके अंदर सीखने की व्यवस्था बनेगी और सिर्फ यहीं से देख कर लिख लीजिएगा तो वो ज़्यादा अच्छा नहीं होगा। हालांकि यदि आपको ना आए तो आपकी सहायता के लिए ये मैं लिख दे रही हूँ, बता दे रही हूँ आपको, लेकिन आप कोशिश करें कि आप स्वयं कम से कम वाक्य प्रयोग तो स्वयं से जरूर करें, ठीक है। तो पहला शब्द है ध्रुव तारा। तो आपको पता ही है ध्रुव तारा एक अटल तारा है, ठीक है। चलिए हम लिखते हैं ध्रुव तारा एक अटल तारा है। कहानी, हमें कहानी या फिर आ, लिख सकते हैं आप आ, मोइना की कहानी बड़ी रोचक है। समिति, समिति का अर्थ क्या है? तो आपको पता ही समिति सभा जो होती है जिसमें बहुत से बच्चे जाते हैं, तो आप मतलब यहाँ पर समिति का, समिति ने जो विद्यालय खोला था उसका उल्लेख किया गया। तो आप लिख सकते हैं कि आ, समिति ने बच्चों के लिए फैसला लिया है, ठीक है। और इसके बाद का शब्द है कक्षा। कक्षा में लिख सकते हैं कक्षा में शोरगुल नहीं करना चाहिए, जो कि आप लोग अक्सर करते रहते हैं, परंतु कक्षा में शोरगुल नहीं करना चाहिए। और इसके बाद है भूमिहीन। भूमिहीन का मतलब होता है जिसके पास जमीन ना हो, उसे हम कहते हैं भूमिहीन। तो कई किसान आज भी भूमिहीन हैं। ठीक है, यहाँ पर ये वाक्य प्रयोग समाप्त हुआ। तो इसके साथ ही इस पाठ के अंतर्गत जो भी वस्तुनिष्ठ प्रश्न में बहुविकल्पी प्रश्न, लघुत्तरीय प्रश्न, बोधमूलक प्रश्न या भाषा बोध के जो भी प्रश्न है उसे हम लोगों ने कर लिया है। आशा है कि यह आपके लिए बहुत ही उपयोगी होगा और आपके पढ़ने में आपकी सहायता करेगा। इसके साथ ही मुझे ये भी आशा है कि यह आपके लिए हिंदी विषय में एक रोचकता को बढ़ाने का कार्य करेगा, कि आप ज़्यादा से ज़्यादा सीख पाएंगे। इसी आशा के साथ आज की इस वीडियो में इतना ही। तो वीडियो को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ धन्यवाद।